गर्भवती महिला ने खुद ने बताए हुए चार घर में लड़के होने के सटीक लक्षण। नमस्कार दोस्तों, आप लोग को मेरा चैनल Pregnancy mom में स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि एक गर्भवती महिला ने खुद ने बोले हुए घर में लड़का होने के चार सटीक लक्षण के बारे में आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, क्या होता है जब एक महिला गर्भवती होती है तो उन गर्भवती महिला को जानने की जिज्ञासा रहती है कि उनके घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की, या फिर उनके घर वालों को भी जानने की जिज्ञासा रहती है कि गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की। इसके लिए वो लोग बहुत सारे उपाय करते रहते हैं या फिर लक्षण के द्वारा जानना चाहते हैं कि एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि भारत में लिंग जांच करवाना कानूनन अपराध है। आप लोग भारत में लिंग जांच नहीं करवा सकते, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ उपाय है या फिर लक्षण है जिसके द्वारा आप जान सकते हैं कि एक गर्भवती महिला के घर में पलने वाला शिशु कौन है, लड़का है या लड़की। और दोस्तों, जब एक महिला गर्भवती होती है तो उन गर्भवती महिला के शरीर में हार्मोन्स के बहुत उतार चढ़ाव देखे जाते हैं। साथ में एक गर्भवती महिला शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से भी परेशान रहती है। और दोस्तों, इतने में मैं कह देती हूँ कि मेरा चैनल कोई लिंग भेदभाव को सपोर्ट नहीं करता है। मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य यही है कि जो गर्भवती महिला का जो जानने की जिज्ञासा है, उन जिज्ञासा को शांत करने के लिए मैं वीडियो बनाती हूँ, बाकी मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, ठीक है। और दोस्तों, हर एक गर्भवती महिला के शरीर में जो हार्मोन्स का परिवर्तन होता है, हर मतलब हर गर्भवती महिला का अलग-अलग होता है, ठीक है। किसी के शरीर में अगर ये लक्षण दिखाई दिया होगा तो दूसरी गर्भवती महिला के शरीर में वो लक्षण देखा दे भी सकता है, नहीं दे भी सकता है, ठीक है। तो दोस्तों, आइए अब हम जानते हैं कि गर्भवती महिला ने खुद ने बोले हुए गर्भ में लड़का होने के चार सटीक लक्षण के बारे में। पहला लक्षण है गर्भवती महिला का वजन बढ़ना। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का बहुत तेज़ी से वजन बढ़ रहा है तो माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है। दूसरा है पेट के निचले हिस्से में दर्द होना। गर्भावस्था का छठा, सातवां, आठवां महीना में अगर एक गर्भवती महिला को पेट के निचले हिस्से में दर्द होता है तो माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने का ही संकेत है।
तीसरा है पेट के आसपास चर्बी जमा होना। गर्भावस्था के दौरान अगर एक गर्भवती महिला का पेट के आसपास में अगर चर्बी जमा होता है तो भी माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होने के ही संकेत है। और चौथा है जो शिशु का जो मूवमेंट होता है, अगर गर्भावस्था के दौरान एक गर्भवती महिला को पाँच महीने में पता चलता है और साथ में जो पेट का जो बाया साइड होता है उस पर पता चलता है तो भी माना जाता है कि ये एक गर्भ में लड़का होना का ही संकेत है। ठीक है, तो दोस्तों यही था कि गर्भवती महिला ने बताए हुए चार गर्भ में लड़का होने के सटीक लक्षण के बारे में। अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ में शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा मेरा वीडियो, या फिर आगे कुछ मतलब टॉपिक में जानना चाहते हैं मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके उसके सामने जो नोटिफिकेशन का बेल है वो प्रेस करके ऑल करके रख दीजिएगा, ताकि मैं आगे ऐसे प्रेगनेंसी टिप्स लाऊँ तो आपको पहले ही नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।